तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेक्स्ट जो हमारा आईपीएल का मैच होने वाला है सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच में। तो हर मैच के वीडियो की तरह इस मैच में, इस मैच का भी देखो, इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग का फाइनल टीम जो कि वीडियो टीम होगा, साथ ही साथ आपको grandleague जो लोग खेल रहे हैं, क्योंकि grandleague का जो प्राइस है होता है आईपीएल के अंदर बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप लोग grandleague विन करना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से विन कर सकते हो। बस वीडियो के प्रेडिक्शन जैसे कि इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन और इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन, जो कि हम आपको बताएंगे कि किसको आप grandleague टीम के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन और किसको आप की प्लेयर की तरह एक्स्ट्रा प्लेयर यूज कर सकते हो अपने पाँच दस पंद्रह बीस gl team कॉम्बिनेशन को बनाने में। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। तो देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले टीम कैसे बनानी है उससे पहले देखो, सबसे पहले तो आप फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम पे आपको T ten, T twenty, O D I हर मैच के फाइनल टीम की प्रीव्यू के साथ, स्मॉल लीग टीम के साथ साथ कुछ grandleague टीम के लिए भी कुछ जो भी यहाँ पर होंगे टीम आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम एकदम मस्ट होगा, ज्वाइन करके रखिए। अभी बात करते हैं इस मैच की अपनी टीम कैसे बनानी है। पिच देखो बैटिंग के लिए बहुत अच्छी है, ठीक है। तो यहाँ पर एक काम कर सकते हो कि आप अपना बैटिंग सिलेक्शन अच्छा रख सकते हो सबसे पहले तो, क्योंकि अगर अब हम यहाँ पर बात करें कुछ मैचेज के जिस पिच पे यह मैच हो रही है, तो ये जो पिच है देखो बैटिंग के लिए अच्छा है, एक अच्छा स्कोर यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। अगर हम लोग बात करें एक एवरेज स्कोर की तो 170 180 यहाँ पर आपको दिखने वाला है। और इस पिच पर जो मैक्सिमम जो अब तक स्कोर भी बने हुए हैं वो बना है 209 का, ठीक है। तो एक अच्छा स्कोरिंग मैच रहने वाला है। ये आपका पेसर्स का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, क्योंकि पेसर्स बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और पिच पे बैटिंग है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें कुछ चीज़ें ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं। सबसे पहले तो लास्ट जो मैच हुआ था दोनों ही टीमों का, तो यहाँ पर हम लोग बैटिंग ऑर्डर निकाल लेते हैं। वो आप निकाल सकते हो पास्ट लाइनअप पे सेलेक्ट करके। अगर आप पास्ट लाइनअप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ से आप पता कर सकते हो हर एक दोनों ही टीमों का कि कौन-कौन से, देखो यहाँ पर क्या है, जैसे कि अग्रवाल या फिर ये दोनों, दोनों ने यहाँ पर आपके ओपनिंग किए थे, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर देख सकते हो। तो यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर तो आप खुद से भी देख सकते हो, बट हम यहाँ पर बात कर रहे हैं प्लेयर सिलेक्शन की कि प्लेयर सिलेक्शन कैसे कर सकते हैं और कौन-कौन से प्लेयर को स्किप कर सकते हैं, किसको हम लोग पिक कर सकते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन से हमने यहाँ पर हैनरिच और आई किशन को पिक करके रखा है, ठीक है। तो ये दोनों हमारे रहेंगे सेफ और इम्पोर्टेंट पिक दोनों ही। अगर हम बात करें ईशान किशन की तो ये आपको ओपनिंग करके देंगे, लेकिन अगर बात करते हैं हैनरिच की तो ये आपको पाँचवें नंबर पर बैटिंग करके देंगे। नीचे देखो और कोई प्लेयर है नहीं जो कि जिन्होंने लास्ट मैच में प्ले किया है। तो यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं बैटिंग। बैटिंग से हमने पिक किए हैं दो बैट्समैन को, रोहित शर्मा और एम मयंक अग्रवाल को, ठीक है। ये दो प्लेयर को पिक कर लेंगे। अब अगर बात करें यहाँ पर इंपॉर्टेंट की प्लेयर कौन सा रह सकता है, तो यहाँ पर देखो जो जो प्लेयर लास्ट मैच में प्ले किए थे, जैसे कि टी वर्मा, ठीक है, आर त्रिपाठी, टी डेविड या फिर शर्मा या फिर समाद या फिर ब्रेविस। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन में हम लोग ट्राई कर सकते हैं, एक तो ए शर्मा को आप की प्लेयर ऑप्शन में रख सकते हो, दूसरा आप डी ब्रेविस को भी की प्लेयर ऑप्शन में रख सकते हो। तो ये दो बेहद इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आपके की प्लेयर ऑप्शन के लिए बैटिंग सेक्शन से, ठीक है। और दोनों के ही अगर हम बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो अभिषेक शर्मा आपको ओपनिंग करके देंगे, ठीक है, सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से। वहीं अगर हम डी ब्रेविस की बात करें तो ये आपको चौथे नंबर पर देंगे बैटिंग करके, मतलब कि सेकेंड डाउन। तो ये हो गया आपका बैटिंग सेक्शन और wicket keeper section complete. Next आएगा हमारा ऑलराउंडर सेक्शन। यहाँ पर कौन कौन सा रहेगा की प्लेयर ऑप्शन, हार्दिक पांड्या और आपके यहाँ पर हो गए मरकरम, नीचे हो गए जॉनसन, ठीक है। ये तीन प्लेयर को हम लोग पिक करके चलेंगे अपने स्मॉल लीग टीम के अंदर। अब इसके अलावा देखो नीचे एस अहमद हैं, एस मुलानी हैं, ठीक है, जिन्होंने लास्ट मैच में प्ले किया था। बाकी और कोई प्लेयर है नहीं जिन्होंने लास्ट मैच में प्ले किया था, ठीक है ना। तो बाकी इन तीनों प्लेयर को भी हम लोग स्किप करके यहाँ पर चलने वाले हैं। नेक्स्ट आएगा हमारा बॉलिंग सेक्शन। बॉलिंग सेक्शन से किसको पिक कर सकते हैं? सबसे पहले देखो बॉलिंग सेक्शन में हम लोग चार बॉलर को पिक करके चलेंगे, कौन-कौन सा आगे हम जानेंगे और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट की प्लेयर भी जानेंगे। बॉलिंग सेक्शन से कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट की प्लेयर बॉलर होगा और किसको हम इसके बाद जानेंगे कि किसको आप इस मैच के अंदर grandleague टीम के अंदर या फिर स्मॉल लीग टीम के अंदर बेस्ट सीबीसी ऑप्शन में ट्राई कर सकते हो। सबसे पहले तो स्मॉल लीग टीम के अंदर देखो आप बुमराह और पेट क्यूमिंस, ये दो प्लेयर को पिक करके चल सकते हो सेफ ऑप्शन में। जी कोटजे और टी नटराजन, ये चार इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और जिनको क्या पिक करके चल सकते हो अपने टीम के अंदर। इसके अलावा भी देखो दो प्लेयर हैं जो कि काफ़ी अच्छा, जिनका कि इस मैच में हो सकता है अगर इस मैच में खेलते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको पॉइंट्स निकाल के देंगे। जैसे कि अगर हम बात करें सबसे पहले आ, अपने एमआई के टीम से, ठीक है, तो एमआई की टीम से क्योंकि ऑलरेडी अपनी टीम में बुमराह हैं, कोटजे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग ट्राई कर सकते हैं पीयूष चावला को की प्लेयर ऑप्शन में। हालांकि स्पिनर हैं बट आप ट्राई कर सकते हो अगर आप एक्स्ट्रा gl team बना रहे हो उसमें। दूसरा देखो क्या है, अगर हम बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से तो यहाँ पर ऑलरेडी अपनी टीम में पेट क्यूमिंस और टी नटराजन है, बट एक और डेथ ओवर बॉलर को हम लोग मेंशन कर सकते हैं अपनी टीम में और वो रहेंगे आपके भुवनेश्वर कुमार, ठीक है, तो इनको भी आप की प्लेयर में देख सकते हो। तो ये भी एक अच्छा यहाँ पर रह सकता है ऑप्शन जिनको कि आप ट्राई कर सकते हो की प्लेयर के लिए। अभी बात करते हैं इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन की। ये तो हो गए देखो आपके स्मॉल लीग के फाइनल प्लेइंग 11, ठीक है। मैंने यहाँ पर आपको grandleague टीम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन भी, जैसे कि दो यहाँ से, यहाँ से एक भी नहीं, दो यहाँ से, यहाँ से एक भी नहीं, तो टोटल सिर्फ आपको चार इंपॉर्टेंट की प्लेयर ऑप्शन दिए हैं। बाकी आप अपने साइड से कुछ एक्स्ट्रा ट्राई कर सकते हो।
ठीक है, अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन की। तो सीबीसी ऑप्शन में देखो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो कौन कौन से प्लेयर को, हम उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले देखो दोनों ही टीम, अगर आप दोनों के हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करते हो ना, तो अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड में देखें तो देखो सनराइजर्स हैदराबाद ने नौ मैचेज विन किए हैं और इन्होंने बारह। तो कहीं ना कहीं अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड के अंदर देखते हैं तो एमआई की टीम आपको थोड़ी सी बेटर दिखेगी। ठीक है, वहीं अगर बात करें दोनों टीमों की डेथ ओवर बॉलर की, तो अगर सबसे पहले बात करें एमआई की टीम से तो यहाँ पर जसप्रीत बुमराह इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे जो कि डेथ ओवर बॉलर हैं मुंबई इंडियंस की टीम से। ठीक है, सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से आप ट्राई कर सकते हो। देखो जो डेथ ओवर बॉलर हैं पेट क्यूमिंस और भुवनेश्वर कुमार, ये दोनों ही डेथ ओवर में आपको बॉलिंग करके देंगे। ठीक है, तो डेथ ओवर बॉलर में आप देख सकते हो यहाँ पर। अभी बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन की। इंपॉर्टेंट सीबीसी ऑप्शन में अब आप यहाँ पर ट्राई कौन कौन से प्लेयर को कर सकते हो उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देखो हम सबसे पहले तो सेफ ऑप्शन की पिक की बात करेंगे जो मोस्टली लोग पिक करके चल रहे हैं इस मैच में। देखो नो डाउट कि यहाँ पर मोस्टली लोग इस मैच के अंदर रोहित शर्मा को कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन पिक करके चलेंगे। ठीक है, सेफ ऑप्शन में हम बात कर रहे हैं स्मॉल लीग टीम के अंदर ही। ठीक है ना, तो स्मॉल लीग टीम के अंदर मोस्टली लोग यहाँ पर रोहित शर्मा को पिक करके चलेंगे, तो ये तो एक बेस्ट ऑप्शन रहेंगे ही, स्मॉल लीग टीम हो चाहे grandleague टीम हो। ठीक है, दूसरा जो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है अगर बॉलिंग सेक्शन से हम बात करें तो जसप्रीत बुमराह। ठीक है, इनको भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ये भी देखो एक बेस्ट भी कह सकते हैं और शायद कॉमन सीबीसी, क्योंकि लास्ट मैच में आपको याद होगा कि इन्होंने तीन से चार विकेट लिए थे और अपने शायद ही बहुत कम ही लोग ओपोनेंट के टीम में ये कैप्टन या वाइस कैप्टन थे, बट अपनी टीम के अंदर ये वाइस कैप्टन थे। ठीक है, जिसकी वजह से हम लोगों ने वन साइडेड क्लीन स्वीप किया था उस मैच को। तो देखो रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह ये दो तो बेस्ट सीबीसी ऑप्शन रहेंगे ही इस मैच के। ठीक है, लेकिन इसके अलावा आप और किसको देख सकते हो। देखो मेरे लिए अगर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की हम बात करते हैं तो देखो विकेट कीपर सेक्शन से हैनरिच की अगर हम बैटिंग ऑर्डर की बात करते हैं तो थोड़ी सी नीचे ज़रूर है। लास्ट मैच जो हुआ था सनराइजर्स हैदराबाद की, उसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। अगर मैं वीडियो बनाता तो यहाँ पर मैं आपको उस मैच, उस वीडियो में भी उस मैच की मैं बेस्ट सीबीसी ऑप्शन में इसको रखता, जिन्होंने आपको उस मैच के अंदर हंड्रेड पॉइंट्स दिए थे, हंड्रेड प्लस पॉइंट्स दिए थे। ठीक है, तो एक यहाँ पर हैनरिच और मैं दो ऑप्शन रखूँगा, ये दोनों ही बैटिंग सेक्शन से या फिर मरकरम। ये दोनों में से आप अगर आपका ज़्यादा gl team बना सकते हो तो दोनों को ट्राई कर सकते हो बेस्ट सीबीसी ऑप्शन में, या फिर अगर दोनों में से सिर्फ एक ही को ट्राई करना चाहते हो तो दोनों में से कोई एक आप कर सकते हो, ये चॉइस आपकी होगी, बट दोनों ही इंपॉर्टेंट पिक होगा। सेकंड एक चीज़ और भी होनी चाहिए, इस मैच में टी हेड ना खेले। ठीक है, मुझे देखो अभी मैच ऐसा तो कोई अपडेट है नहीं कि कौन सा प्लेयर अभी नेक्स्ट मैच में इस मैच में खेलने वाला है। ठीक है, क्योंकि ये जो वीडियो बनती है आपकी बीस से बाईस घंटे पहले बनती है। ठीक है, तो ऐसा कोई अपडेट होता नहीं, लेकिन अगर इनकेस इस मैच में अगर ये आते हैं तो ये भी एक, एक अच्छा इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं जिनको कि आप देख सकते हो।
ठीक है, तो ये तो हो गए। देखो मैं यहाँ पर हैनरिच और मार्करम के बीच में आपको बता दे रहा हूँ कि ये दोनों ही प्लेयर इंपॉर्टेंट हो गए। बाकी मुंबई की टीम से मैंने बता रखा है रोहित शर्मा एक अच्छे ऑप्शन होंगे, तो आप इनको देख सकते हो। नेक्स्ट है बॉलिंग सेक्शन, जैसा कि मैंने बताया कि जसप्रीत बुमराह यहाँ पर इंपॉर्टेंट पिक हैं, जिनको कि आप बेस्ट सीबीसी ऑप्शन में रख सकते हो। लेकिन अगर वहीं हम बात करते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के बॉलिंग सेक्शन से, तो मेरे लिए काफ़ी ही कंफ्यूजिंग ऑप्शन होगा, क्योंकि यहाँ पर जो तीन बॉलर हैं वो तीनों ही बॉलर बहुत ही बेस्ट हैं। हम चाहे बात करें यहाँ पर टी नटराजन की, या फिर बात करें भुवनेश्वर कुमार की, या फिर पेट क्यूमिंस, ये तीनों के बीच में ही मेरा ये नहीं मैं कह सकता कि कौन से प्लेयर को आप रख सकते हो, लेकिन फिर भी अगर मैं प्रेफरेंस यहाँ पर दूँ, क्योंकि देखो मैं तीनों ही प्लेयर हाँ बॉलर को बराबर रख रहा हूँ, लेकिन अगर फर्स्ट पे प्रेफर करूँ यहाँ पर सीबीसी ऑप्शन के लिए तो बहुत ज़्यादा रिस्की होगा भुवनेश्वर कुमार के साथ जाना, बट आप इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपका बजट अच्छा है और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो ये तीनों ही बेस्ट ऑप्शन रहेंगे सीबीसी ऑप्शन के लिए। तो पहला मैंने भुवनेश्वर कुमार को रखा है, दूसरे में मैंने ऑप्शन रखा है, देखो मैंने कहा कि तीनों ही मेरे लिए एक ही लेवल पे हैं, ठीक है, लेकिन अगर उसमें भी अगर मुझे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक देना हो सीबीसी के लिए, ठीक है, तो फर्स्ट पे मेरा रहेगा भुवनेश्वर कुमार, सेकंड पे मेरा ऑप्शन रहेगा पेट क्यूमिंस, और थर्ड पे मैं रखना चाहूँगा यहाँ पर टी नटराजन को। तो ये एक सीबीसी ऑप्शन के लिए सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से तीनों ही टॉप थ्री बॉलर्स के रैंक हैं, जिनको कि आप देख सकते हो अपने बजट के अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी देखो स्मॉल लीग की फाइनल टीम दे दी गई है, grandleague टीम के लिए इंपॉर्टेंट की प्लेयर दे दिया गया है, सीबीसी ऑप्शन दे दिया गया है। बाकी मिलते हैं अभी फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, तो जाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा।